आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel में। आज मैं आपको crDroid रोम के रिव्यू पे आगे बताऊंगा। इस वीडियो पे हम आगे चलेंगे, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करें। इस वीडियो पे जो मैं आई बटन देता हूं उसे पूरा देखें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट लिंक प्रोवाइड किया हूं, वो भी आप जरूर देखें और इस वीडियो को पूरा स्टार्ट से लेके एंड तक देखें बिना किसी स्किप और फॉरवर्ड के, मैं रिक्वेस्ट करता हूं। अब हम अपने वीडियो पे चलते हैं। crDroid जो रोम है, ये हमारा डिवाइस है Xiaomi Redmi Note 4 code name Mido, Android 12.1 है, crDroid version 8.4 है और सिक्योरिटी पैच है 5 अप्रैल 2022। वेंडर सिक्योरिटी पैच है 5 जुलाई 2021, कर्नल है 4.9 जीलॉस का और बिल्ड डेट है 28 अप्रैल 2022 का। अब हम चलते हैं, ये इसका डिफॉल्ट वॉलपेपर है, crDroid वनीला रोम है। इस पे मैंने फ्लेम जीएफ बेसिक फ्लैश किया है, बट मैंने मार्केट में जितने जी ऐप आते हैं सबके लिंक्स दे दिए हैं। आपको जो भी जी ऐप पसंद है छोटा बड़ा साइज का, आप वो अपने हिसाब से कर लीजिएगा। लेफ्ट साइड पे आपको कोई गूगल पेज नहीं मिलेगा, राइट पे आप जो ऐप इंस्टॉल करते जाएंगे वो आ जाएगा। स्वाइप अप करके दिखाऊं तो ये बाय डिफॉल्ट ऐप है, इस पे आपको इतने ऐप मिलेंगे। फ्रेम जी ऐप बेसिक अगर आप फ्लैश करते हैं तो, अगर आप कुछ और जी ऐप फ्लैश करेंगे तो थोड़े बहुत ऐप में चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। स्वाइप डाउन करके दिखाऊं तो बेसिक Android 12.1 और एंड्रॉइड 12 का जो क्विक टाइल्स आता है ये वही है। एडिट पे जाएं और जरूरत के हिसाब से ऐड कर ले। हार्डवेयर बटन लाइट अच्छे से काम कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करते हैं डिफॉल्ट ऐप्स की। कैमरा, बेसिक कैमरा दिया गया है, जी कैम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है, आप यूज कर सकते हैं। गूगल फोटोज अनलिमिटेड स्टोरेज मिल रहा है। साइड लोड अगर आप करना चाहते हैं मैजिक इरेजर के लिए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिया गया है। थर्ड पार्टी गैलरी ऐप आपको इसमें दिया गया है जो कि फ्लेम जी ऐप के साथ आता है। अगर आप MIUI वाला gallery, Mi video app, Mi calendar use करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दिया हूं, वहां से आप यूज कर लीजिएगा। डायलर की बात करें, कॉल रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा क्योंकि ये AOSP वाला डायलर देखने को मिलेगा हमें, तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। प्ले स्टोर सर्टिफाइड है, बहुत अच्छे से काम कर रहा है। सेटिंग्स पे चले तो डिफॉल्ट ये हमारा कंट्रोल पैनल है, जैसे कि आप देख सकते हैं काफी फास्ट फ्लुएंट रहता है कोई भी कस्टम रोम हमारे फोन के लिए। तो लाइट वेट होने के कारण यहाँ पर कुछ नहीं है बताने लायक। डायरेक्ट अगर हम ऐप्स में चलें तो ऐप्स के अंदर आपको एक गेम सेटिंग देखने को मिलेगा, यानी कि गेम डैशबोर्ड और डीएनडी फैसिलिटी मिल जाएगा गेम के लिए, जो कि काम कर रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के। यहां से आगे बढ़ते हैं, बैटरी की बात करें तो काफी अच्छा बैटरी बैकअप है, आपको साफ साफ यहां दिख रहा है 88% और यहां पर आप देख सकते हैं 18 घंटा 42 मिनट। इतना अच्छा बैटरी बैकअप आपको नहीं मिलेगा। देखिए मैंने बैटरी स्टैक्स भी ओपन किया है, 19 आवर रिमेनिंग है। तो मेरे फोन का बैटरी और मेरे यूजेस पैटर्न के अकॉर्डिंग ये रिपोर्ट है।
आपके फोन के बैटरी का कंडीशन, आपके यूजेस पैटर्न पे डिफरेंट सम थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टोरेज पे। रोम ने काफी कम जगह लिया है, आपको ऐसा टाइप का फील आएगा, बट ऐसे गलत फहमी में मत रहिए। आपको मैं कई बार बता चुका हूं, अगर यहाँ पर सिक्सटी फोर जीबी या थर्टी टू जीबी नहीं दिखा रहा है, उससे कम दिखा रहा है, तो रोम का साइज आपको छोटा लगेगा। और फुल साइज अगर यहाँ पर दिखाएगा, जैसे thirty, thirty two out of thirty two, sixty four out of sixty four, तो आपको फुल साइज लिखेगा। तो जो डिफरेंस है उसे आप यहाँ पर जोड़ लीजिएगा, उतना ऑपरेटिंग सिस्टम कंज्यूम किया है। बैक चलते हैं, स्टोरेज मैंने बता दिया। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको जो सेटिंग मिलता है, ऑडियो एम्पलीफिकेशन, डायरेक्ट साउंड दोनों देखने को मिल चुका है। क्लियर स्पीकर इंपॉर्टेंट फीचर पे गिनती नहीं आता है, तो ज्यादा सोचने वाली बात नहीं है। डिस्प्ले पे आपको एज यूजुअल सभी सेटिंग, डार्क मोड वाला या फिर आप बोले extra dim features, auto brightness, सब चीज मिल रहा है। वॉलपेपर एंड सेटिंग्स के अंदर आपको थीम बेस्ड आइकॉन वाला भी सेटिंग मिल जाएगा। एसेबिलिटी के अंदर भी आपको वही टेक्स्ट, एनिमेशन, कैप्शन, ये सब सेटिंग मिल रहा है, अच्छे से काम कर रहा है। हैप्टिक फीडबैक का भी। सिक्योरिटी की बात करें तो फेस अनलॉक भी आपको मिल रहा है और फोन का रोम नॉट इनक्रिप्टेड है, यानी कि जब आप फ्लैश करेंगे आपको फॉर्मेट डेटा नहीं करना पड़ेगा, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आगे चलते हैं, लोकेशन, प्राइवेसी कुछ नहीं है बताने लायक, डिजिटल वेलबींग काम कर रहा है। सिस्टम्स के अंदर आपको अपडेटर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि crDroid OTA update support करता है, तो नेक्स्ट OTA update आएगा तो आप यहां से एक्सेस कर सकते हैं। देखिए मैं अगर आपको ओपन करके दिखाऊं तो crDroid 8.4 है, Android 12 है, 27 अप्रैल 2022 का OTA information यहां पर आपको दिख रहा है। इससे बाहर चलते हैं, यहाँ पर अबाउट मैंने बता दिया है। crDroid सेटिंग्स के अंदर आपको इस रोम से जुड़े हुए सभी मेजर सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगे, जिसे हम क्विक फॉरवर्ड करते हैं। स्टेटस बार वाला सेटिंग आपको यहाँ पर मिल रहा है, आप देख सकते हैं काफी सेटिंग है। क्विक टाइल से जुड़ा हुआ काफी सेटिंग्स आपको यहाँ पर मिल रहा है। लॉक स्क्रीन से जुड़ा हुआ सेटिंग्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। Navigation bar button on screen navigation से जुड़ा हुआ, सिमिलरली बटन से जुड़ा हुआ आपको सेटिंग्स पूरा मिल जाएगा और यूजर इंटरफेस से जुड़ा हुआ सेटिंग्स भी आपको इसमें मिल जाएगा। बात करते हैं नोटिफिकेशंस की, इसमें भी आप सेटिंग्स कर सकते हैं। साउंड्स के लिए भी आपको सेटिंग्स दी गई है, साउंड वाला भी सेटिंग आप कर लीजिएगा। मिसलेनियस में आपको बताने लायक ये है, यहाँ पर आपको साफ साफ दिख रहा है अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज, जैसे कि मैंने बोला गूगल फोटोज ऐप में आपको अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज देखने को मिलेगा। गेमिंग मोड आपको ऐप्स के अंदर गेम मोड दिया गया है, बट आपको यहाँ पर और भी गेम्स मोड के सेटिंग दिया गया है, जैसे कि गेम स्पेस दिया गया है, आप इनेबल गेम मोड कर लीजिएगा। इसके अलावा अनलॉक हायर एफपीएस, ये ऐसा नहीं है कि 60 एफपीएस को सीधा 90 एफपीएस या 120 एफपीएस पे जंप करवा देगा, बट अनलॉक एफपीएस करने से आपको हल्के फुल्के जो फ्रेम ड्रॉप जिटर्स देखने को मिल रहे थे वो एकदम क्लियर आउट स्मूथ फ्लुएंट हो जाएगा, तो आप इसका मजा ले पाएंगे।
अबाउट मैं आपको फिर से बता देता हूँ, crDroid का लोगो है, Redmi Note 4 code name mido, Android 12.1, crDroid version 8.4, 5 अप्रैल 2022 का सिक्योरिटी पैच, 4.9 जीलॉस का कर्नल, बिल्ड है 28 अप्रैल 2022। वीडियो हम एंड, एंड करेंगे। मेरे चैनल को प्लीज वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक देखें, बिना इसकी फॉरवर्ड के। डिस्क्रिप्शन चेक करें, आई बटन चेक करें और प्लीज मुझे सपोर्ट करें, लाइक कमेंट शेयर सब फॉलो भी करें मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, have a nice day.